अस्रावनकों नाजरीन शाम चे साथ बजे तक शर खबरनाम है चोजब साहिल अमीन तुन्दिस खदमत असमन्स हजर्ट खबरन हुन तफसील जानने ब्राँ आख नजरेज चन खास-खास खबरन पेर्ट के सीजी लोन माप करनों के इंतजार करनों वे लोग खाईब गफलत असमन्स पीम पेकेज मुलाइज मिलेज मिलेज मसमन्स रावन सवाल सरकार संजी एद गैरी बियत ये निक कंशते तनकाजन अलजी मनोई सिना कुनन पोश्पोर्ट पेटामते लोग उतरप सिरनगर्ज प्रेस कॉलनी मज एद जाज पोश्टर पर गिरिफतार करना हम तिस नावजवान से इस बाज जिय भी हिंस मुझारिय नो मांग तो नाजरीन पेश खबरन हो तफसील जो मिसमत शाज़े लजी मनोई सिनान जराई इवलाग के नमाइंदन हीनन सवालन हुन जवाब दिवान वनमुद्ज पीम पेकेज अस्ताथ काम करन वालन मलोईजमन हीन मसले इंजरावन सवाल चासर कारतर पसंजीद कादम तुलना आमुईत ताहम येन कोश्टी मलोईजम दूसरी बात ये समझे कि ये जो नए कानून बनाए गए यहां के लेंड लाज बड़े रिगरेसिव थे प्रतिगामी थे और अनेक परिवर्तन हम लोगों ने की हैं यहां कानून ये था कि अगर आर्चर लगाना है किसान को तो भी रेवेन्यू मिनिस्टर से परमीसन चाह कि ये वो कानून हमने बदलाने कि इस तरह के बदलाव हमने की हैं लेंड पास्बुक तीनों भासाओं में लोगों को फलब्द कराई जा रही है अधिक से अधिक टेकनालोजी का उपयोग करके मैं एक बात बार बार कहता हूं कि अगर महाभारत के समय लेंड रिकार्ट तो बगवान किसमें वो पाँच गाओं का मसला सुझा दिया होता है तो वो काम हम करने जा रहे हैं दूसरी बात में यह कहना चाहता हूं कि यह मुस्किल से चार पांच सोले प्रभावित होने वाले हैं और मैं आज यह कहना चाहता हूं कि कोई भी गरीब दुकांदार या गरीब आजमी से फरभावित नहीं होने वाला है हाँ ये सच है कि सो करोड की प्रापर्टी वेगर पांच रुपए में लेकर के लोग राज कर रहे हैं तो जो सरोच नियाले का आदेश है जो देश का आज कानून है सरोच नियाले का सम्मान मैं भी करूंगा पूरे देश को क करना चाहिए और सब को करना चाहिए और वही कानून हमने बनाया है देश के किसी राज्य में कोई दूसरा कानून नहीं है कुछ लोग अनावस्या गुम्राह करने की कोशिस करें तो माप किया जाए ये वो माफी वाजमाना कटम हो गया ठीक है ना किसानों की आमदनी हमने तो सालों में इतनी बढ़ा दिये कि पंजाब हरियाना के बाद हम आ गए हैं और मैं आपको कहना चाहता हूँ कि ये पांच साल बाद देश में सबसे ज्यादा आमदनी जमू कस्मीर के किसान की होगी एक तो जम्मू कस्मीर में कौन रहेगा, कौन नहीं रहेगा, कौन आफिस खुलेगा, कौन आफिस नहीं खुलेगा, इसका फैसला जम्मू कस्मीर प्रसासन और भारत सरकार करेगा, किसी दूसरे के इसारे पर ये काम नहीं होने वाले, वो दिन लद गए, ये आपको ध्यान म में रखने की यह दूसरी बार क्या देखिए आज स्वास्त मंत्री जी का बयान में ने पढ़ा है जिनों सिक्वेंसिंग के लिए उनने बात कही है और किसी की यात्रा रोकने का हमारा कोई उद्यस नहीं है लेकिन जब कोविड था तो उसमें बहुत सारी चीजें बंद हो है इस पंद्रने किया जाएगा और यहां पूरी तरह से राजनेती गदिविदियों के लिए लोगतांत्री गदिविदियों के लिए सब को आजा दी बस यह कहीं बात परता बंदी है कि भारत के विरोध में कोई काम होगा तो उसे जरूरों का जिया जाएगा तुसरी बात आपने कस्मेरी पंदित और जमू बेज इंप्लाइस की बात उठाई है हाँ यह सच है कि दुबद घटना भई में हुई थी और उस समय से यह बाई हमारे हर्ताल पर थे निरंतर में उनके संपर्क में था और उनकी जो लंबे समय से चली आ रही समस्याएं थी मनें इमांद सब्सक्राइस की कुल का समाधान कर दिया जाए मैं आपको दिन करके बताता हूं एक वो चाहते थे कि सुरक्षी तस्थानों पर तैनाती हो जाए दीसी जस्पी और प्रसासन के वरिष्ट अधिकारियों के साथ बैट करके लगब लगब सारे लोगों को डिस्टिक हेड़क सब्सक्राइब कर दिया गया कुछ लोग तहसीर हेड़कौर्टर पर हैं या रूरल लगलप्मेंट के कुछ हैं जो सहर में नहीं तैनात हो सकते हैं तो सहर के मजदीक वाले गाउं में किया है दूसरी बवस्ता यह की गई थी कहीं भी एक कोई कस्मीरिक माइगरें या माइ इनाठी का इंप्लाई किसी स्कूल में किसी ओफिस में अकेले नहीं होगा हर जबा दो तीन मिनिमम लोग तैनात करती है तिसरी बाद उनकी सुरक्षा की दृस्ती से भी हर जिले में हमने अफिसर अपाइं किया है हमारे कारयाले में भी एक ओफिसर है जो उनकी गृवांस क वो सुनता है उसका कैसे समाध्हान किया जा सकता है इसकी कुछ इस करता है लंबे समय से उनका प्रमोसल नहीं हुआ थै वो हमने सारे लोगों के प्रमोसल कर दिए जो नान गजटेट से गजटेट में जाने वाले लोग थे वो भी लिस्ट पब्लिक सर्विस कमिशन को भेज़ दी गई, 2015 में ये लोग अपाइंट हुए थे, पब्लिस सर्विक्स कमिशन के चेर्मेन साब से मैंने निजी तोर पर बात चीत की थी, उनका साब 2014 के जो करमचारी थे बाकी कटेगरी के, जनरल कटेगरी के, उनका प्रमोसन अभी हमने खतम किया है, इन लोगों का भी प्रमोसन कर दिया जाएगा, एक उनकी दिक्कत है, जो सभावी कुलूप से मानता हूं कि वो वाजिब दिक्कत है, उनके आवाज दी, मुझे याद एक जब तो जमीन नहीं मिलती थी, जमीन दे दी गई, अधिकांस काम के टेंडर हो गए हैं, एक दो बचें वो भी जल अधिक्त हैं, तो वो सुरक्षित हैं, ये हमारी प्राथमिक्ता है, और तनखा उनकी, उन्हों ने मुझसे, मैं सारवजनिक रूप से आज कहना चाहता हूं, ताकि उनको हुए मालूम हुए, उन्होंने मिल करके व्यक्तिकत रूप से मुझसे इन्हों ने कहा था, कि हमें ठड़ा ब्रिदिंग पीरियड दे दी, 31 अगस तक की तंखा सब को दे दी गई, लेकिन अब ये नहीं हो सकता है कि घर बढ़ करके तंखा दी जा, ये बात एक क्लियर एंड लाउड में मेसेज है ले, ये सब को सुनना चाहिए, समझना चाहिए, मेरी पूरी सान भूद है, जम्मू कस्मीर प्रसासन हर प्रकार से उनकी सुरक्षा, उनकी मदद के लिए पूरी तरह से तैयार है, और यो दूसरे मैनार्टी इंप्लाइज हैं जो जम्मू से वहाँ जाकर बढ़े हैं, वो एक बात उनको भी ध्यान में रखनी के हैं कि वो कस्मीर डिविजन के करम च मज़ना चाहिए, फिर भी मैंने ये कहा कि हमारे पास कोई ऐसी पॉलिसी नहीं, एक कमेटी चीप सेकर्टी साब ने बनाई है, संजोक से जो पहले उस कमेटी को हेट कर रहे थे, उनको भरोसा दिया है कि अगर कोई दूजाइस होगी, तो एक नीत भी हम बनाने की कोसिस करे पॉलिस सेशन टालस मिच आज़ पॉलिसस ता अवामने दर्म्यान रिष्ट मजबूत बनाउनिस होगी ताकरीब हुन सांस करना आमुत ये इतमस पॉलिय सरबरा दिल बाग सिंग वीजे कमार तो देमयो पॉलिस तो जम्दारो अलाव आवव गय में नमुेंदो सेटी जन पुलसस्त आवामस दर्मियान रिष्ट मजीद मजबूत बनावन समस असेनी सब देए सबसे बड़ा पैगाम जे है कि आज तराल का लाका बिल्कुल अमन के महाल का लाका बन गया है जहां पर तरक्की और खुशाली का महाल जो है वो बाकी जगों की तरह फिर से पैदा हो रहा है तराल मिल्टनसी से लगपग मुक्तो चुका है इसके लिए मैं अवाम को लोगों को मबार्ग देना चाहता हूँ नौजवान बच्चे इसी रास्ते को अपना सही रास्ता मानके चलें किसी भी सूरत में किसी के बैकावे में आके गल्त रास्ता अक्तियार ना करें क्योंकि जो गल्त रास्ते पे चले थे वो लौट के वाफस नहीं आए किनन पोश्पीर पेटामतियों लूगो तरपुच आज सिर्नगर्श प्रेस कॉलनी मज एहज़जी मुज़री करना आमुद या दोरान एहज़ाजस में लूग इंसाफ फरहम करनेच मांग कराने है एहज़ाजस में शेह में लूगो तरपुच वन आमुद यर्वे पंदा दसंबर शाम पे फोज़तर पो अबदर शीद नावक नौजवान नामलूं वजवातन पेट गरिपतार करना हाओ ताहम चुना आज़दाम गरवालन तेमिस हवाल कां पाई पता मौलूम सपद मुद यमकिन तिम फ्रेस्ट कॉलनी स्रनगरस में एहज़ाज करने स्पर मज़़ूर सपई एज़ज में शेमी लोको तरफशे ऐल जी इंतिजाम यास मंग करना आमज़ आत्मामलस मुद गरिपतार पूर्द सब्रेस्ट करने हैं पुरी कराँ! जी हम यहाँ पे आए हैं मेरा नाम कुरात अलाइन है और हम अपने मामु के लिए आया हैं जिक उनन पोश पोड़ात मेरे मामु का दा मियुक्त मैरे मामु का नाम उप्द्र रशीडार है ुए यार्मी यहाँ पर आए इन्होने और पहले डौर्णच रिकले panor ने इनको बोला क्या बात है इन्होंने बोला हमें रशीद भाई चाहिए इन्होंने बोला क्यों रिजन क्या है क्या हुआ है इनको इन्होंने बोला हमें बस पूछ आज करनी है और मेरे बड़े वाले मौमुने इनको बोला पुलीस साथ है आपके सर पे साथ है इन्होंने बो वरणा पर्शप परर, मेह जो खच्छ आणा, वाइया भाइज और पशच मांश अठा हुझ कई, जा झाय मोदेगरे पता, मेह जहां जाले धायम, हैं जो फटी हुझ कोडे जिए को तो तेद। तर्फश पिर्श अगन्वार की यूल भ winter music पहियत है मालियोल फच्छी ताय थान है मैं तो तैसमीन कान अग्राols करा आग है ने पत्वास म्हान संग पहन को भीह से लोड़ी मैं उत्याव उत है, विछिश को थाय दैलील है भीह स्मीं हुआ हemi सिस्कूम नाजरीन को इशिर खबर नाम ची जेरी एतनी मौाक तिजरती वक्फ